नमस्कार दोस्तों, बकरीकाइलाज और देखभाल चैनल में एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत है। साथियों, आज स्क्रीन पे जो आप बकरी देख रहे हैं, इसको जनरल इंफेक्शन हो गया है। हम अगर किसी के भी घर पे जाते हैं तो जनरल इंफेक्शन की पहचान कैसे करेंगे? ये देखिए, पहले हमने टेम्परेचर लिया तो टेम्परेचर में भी कई बार वेरिएशन होते हैं। कई बार टेम्परेचर मिलता है तो कई बार नहीं मिलता है। तो हम पेट को दोनों तरफ से हिला करके देख लेंगे, जैसा कि यहाँ रवि जी हरियाणा हिला रहे हैं, दोनों तरफ से हिला करके देख लेंगे क्या इसको एल्कलोसिस या एसिडोसिस तो नहीं है। इसके बाद लेफ्ट फ्लैंक पर अंगुलियां लगा करके ये भी चेक कर लेंगे क्या रूमिनल मूवमेंट हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं, तो वो भी देखना ज़रूरी है। तो टेम्परेचर का वेरिएशन रहता है, रूमिनल मूवमेंट नहीं रहते हैं, पशु जो है वो खाना पीना बंद कर देता है, जुगाली भी बंद कर देता है और एकदम से अकड़ के खड़ा हो जाता है। ये निशानियां हैं जनरल इंफेक्शन की। अगर हम कहीं पे भी जनरल इंफेक्शन देखते हैं तो उस स्थिति में हमें क्या करना चाहिए, ये आज हम इस वीडियो के माध्यम से प्रैक्टिकली आपको बताने वाले हैं। तो कई बातें जनरल इंफेक्शन के पीछे जुड़ी हुई रहती है, जैसे कि इन्फेक्शन होते ही जब शरीर एकदम से अकड़ जाता है, जाम हो जाता है, जुगाली बंद हो जाती है, तो उसका जो रूमन है वो भी जाम हो जाता है, यानी प्रॉपर वर्क नहीं करता, उसमें मूवमेंट नहीं होता। और जब उसमें मूवमेंट नहीं होता है तो साथ में जो स्टोमक प्रॉब्लम है, जैसे सेकेंडरी प्रॉब्लम होती है डाइजेस्टिव सिस्टम की, वो और जुड़ जाती है। यानी जनरल इंफेक्शन के साथ हमेशा डाइजेस्टिव सिस्टम की प्रॉब्लम जुड़ जाती है। हमें दोनों का इलाज करना होगा। तो इलाज में देखिए, पहले हम इस्तेमाल कर रहे हैं वही दर्द, सूजन और बुखार के लिए इंजेक्शन जो काम में आता है, अधिकतर हम काम में लेते हैं कीटोप्रोफेन। कीटोप्रोफेन हम दो से तीन एम एल के बीच इसको इंट्रामस्कुलर लगाएंगे। कीटोप्रोफेन, ये देखिए इस प्रकार से कीटोप्रोफेन इन्होंने इंट्रामस्कुलरली लगा दिया है। इसके बाद अगले इंजेक्शन का नंबर आता है, पानी से धो लिया। पानी से धोना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, दो दवाइयाँ मिलती है तो कई बार समस्या कर देती है। उसके बाद इन्होंने इंजेक्शन लिया है एलार्जिन यानी सीपीएम। सीपीएम और बी कॉम्प्लेक्स दोनों को शामिल कर देंगे, क्योंकि आगे हम एंटीबायोटिक लगाने वाले हैं, तो एंटीबायोटिक के नेगेटिव इफेक्ट्स को रोकने के लिए बी कॉम्प्लेक्स और सीपीएम बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यहाँ पे फ्रेंड्स शामिल करना ज़रूरी नहीं है, अगर आप नहीं चाहें तो शामिल ना करें। शामिल इसलिए करते हैं कि एक प्रिक की बचत हो जाती है, यानी एक बार में दो इंजेक्शन लग जाते हैं, तो हमें बार बार निडल डालना नहीं पड़ता। बार बार पशुपालक भाई जो है वो परेशान नहीं होते कि इन्होंने सात इंजेक्शन लगा दिए, चार इंजेक्शन लगा दिए। कई बार ऐसा होता है, हालांकि जनरली नहीं होता। तो यहाँ पे दोनों इंजेक्शन मिक्स करके लगा दिए हैं इंट्रामस्कुलरली। इसके बाद अगली बात आती है एंटीबायोटिक की। अगर पशु प्रेग्नेंट है तो हमें ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन नहीं लगाना है। बाकी प्रेग्नेंट नहीं दे है और दूध भी नहीं दे रहा है, उस स्थिति में सबसे बेस्ट जो एंटीबायोटिक है वो है ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन, जो यहाँ पे यूज़ किया जा रहा है। हालांकि हल्की जलन ज़रूर होती है, हम पशुपालक भाई को पहले ही बोल देंगे कि इस इंजेक्शन से थोड़ी जलन होगी, आप अच्छी तरह से पकड़े रखें और अच्छी तरीके से इसकी मालिश कर दें। बाकी ये इंजेक्शन बहुत ही अच्छा काम करेगा। ये देखिए हल्की सी जलन ज़रूर होगी इसको, तो मालिक को हमने बोल दिया है कि इसको थोड़ा सा रब कर दे, अच्छे तरीके से मसल दें ताकि इसको प्रॉब्लम ना हो। उसके बाद मैंने आपको पहले जिक्र किया था रूमिनेटोरिक प्रॉब्लम का, तो रूमिनेटोरिक प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए, डाइजेस्टिव प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए हम यहाँ पे एस एन एल I bolus देंगे। S N L I bolus जो हर प्रकार की स्टमक प्रॉब्लम, रूमन प्रॉब्लम को सॉल्व करती है, तो वो हम यहाँ पे आधी आधी बोलस सुबह शाम चाय के अंदर पिलवाएंगे। दो कप चाय जैसे हम पीते हैं वैसे बनाएंगे, उसे छान करके ठंडा कर देंगे और ठंडा करने के बाद आधी बोलस एस एन की उसमें डाल करके आराम से दे देंगे। इसके अलावा गाय भैंस का प्रैक्टिकल इलाज जो लोगो दिख रहा है वेट्स क्लब इन हिंदी, इसमें विजिट करके सब्सक्राइब कर।